गुड मॉर्म श्रेटिस अभवा देखा हैं लास्टेम याद है मैंने कौन सा जप्टर रिवाई की शुरू किया था इसके बाद मैंने आपको करवाई था लाइट मैंने लास्टेम क्या करवाया था फिर्स्ट अफौल वी हैव डिसकास्ट्ट वट मेंक अस्टिंग्स तु विजिवल मेंज की हमें विजिवल कैसे होती है इसके बाद मैंने आपको करवाय था लौज ओफ रिफलेक्शन मेंज इंकल अगल ओफ एंसिदेंस इस अलवेज इकल तो अंगल ओ रिफलेक्शन और इ इसके लावा हमने किया था कि diffuse, diffuse reflection और diffuse या आप कह सकते हो irregular reflection और दूसरा आपको कुराया था मैंने regular reflection यह सब हमने कर लिया था इसके लावा मैंने आपको बताया था static of image found by plane mirror यानी कि plane mirror से हमारी कोंजी image बनती है ठीक है तो यह सब हमने कर लिया था इसके लावा I told you about lateral inversion lateral inversion के बाद भी आपको बताया था मैंने ठीक है तो now I told you about multiple reflection मैंने आपको बताया था ना कि आपकी सी बारबर शोप में जाओ वहाँ पे आप देखो आपने haircuts करवा रही है तो आपको अपना पीछे का portion तो नहीं नज़राता तो बारबर जो है आपको एक अलग से mirror दिखाता हो आपको back उसमें नज़राता है क्यों? क्योंकि जब आपके जो उससे body से race पहले ऐसे जाएंगी mirror की तरफ फिरू reflect back उके दुबारे front वाली mirror पे आजाएंगी तो इससे अपनी image जो है बड़े अराम से देख सकते हैं तो इसको हम कहते है multiple image ठीक है? अब multiple image have you seen multiple images? कभी देखा है बिटा? multiple images क्यों होता है? अगर हम एक की हो जाए दो या तीन mirror image करें then we can see the multiple images अब multiple images में क्यों होता है? जैसे मालोग हमने यह हैं यह हमने तो mirror नहीं है और इसको एक ठीक है राइट एंगल पे रख दिया है हमने इस तरह से राइट एंगल के ड़ग दिया और हमने यहां पे एक point रख दिया दोरों के सामने तो हमें इसमें किसकी डिफ्रेक्शन आज़ाएगी इसमें तो we can see for more point means हमें multiple images नज़ाएगी you can see it from activity 16.5 कि अगर आपने राइट एंगल पे रखा है 45 degree Celsius पे रखा है 60 degree Celsius पे रखा है 120 तो हम देख सकते हैं कि कितनी images हमें नज़ाएगी we can see more than one image तो यह होता है हमारा multiple images जो हमारी बंती है हमारी multiple reflection की वज़े से इसके बाद हमारा instrument होता है clearoscope and also periscope periscope and clearoscope they both are the first one they are based on the principle of multiple reflection clearoscope B or periscope B and they are very useful for us periscope है जैसे में some marine some marine में हमें वे को find out करने में help करता है clearoscope, clearoscope से हम multiple images देख साथे इसमें क्यों होता है मालोब एक mirror हमने इस तरह से लगाया एक इस तरह से और तीसरा हमने इसके नीचे एक तरह से three mirrors हो देंगे ठीक है cover three mirrors जो है हम एक तरह से ट्रेंगल की फों में बनाके इसको हम एक thick cardboard से cover कर देंगे यह होगे हम हमारा thick cardboard अब इस thick cardboard से हम cover कर देंगे अब इसकी एक side पे तो हम इसमें एक glass रखेंगे यहां भी mirror से cover करेंगे mirror से cover क्यों करेंगे? ताकि reflection of light can take place और इधर की side की हम cover कर देंगे लेकिन हम उसमें चोटा सा hole रखेंगे और यहां पे इसको cover करने से पहले हम broken bangles और इसके लावार कुछ beads वो इसके अंदर डाल देंगे तो हम जब भी इस hole से देखेंगे तो we can see many beautiful pattern, many beautiful images मतलब beads है या जो आपकी bangles है उनका beautiful pattern से beautiful images आप देख सकते ठीक है? तो और सबसे बड़ी बात जितनी बात हम इसमें hole में से देखेंगे उतनी ही बात हमें एक नई image नज़राएगी यह बड़ी surprising बात है कि बार बार हमें अलग अलग images नज़र आएगी तो यह था हमारा example of multiple reflection ठीक है? इसके इलावा हमारा होता है dispersion of light, dispersion क्यों होता है? dispersion means splitting, means light का split हो जाएगा, तो that is called as splitting Have we seen rainbow? Rainbow का बनता है? कभी नौट किया? Rainbow हमारा तब बनता है जब एक बारिश आई है और बारिश एकदम से रूख जाती है लेकिन उसमें छोटी छोटी बुंदे, small droplets float in the atmosphere लेकिन उसके लिए दूसरी condition क्यों होनी चाहिए? कि जो sunlight है मतलब एकदम से दूख निकल जानी चाहिए मेज कि जब बारिश आई है और बारिश के एकदम बाद छोटी छोटी पानी की बुंदें हमारे atmosphere में float कर रही है तब उस पे अचानक से दूख निकलाएं तो क्यों होता है? जो sunlight है जो छोटी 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 droplets तो जो sunlight है जब वो इस छोटी सी droplets में आएंगी तो it will split into seven colors तो that seven colors is called as rainbow उसी से हमारा rainbow बनता है और उसको मतलब rainbow it is better for seven colors उसको हम कैसे लड़ कर सकते है? विप्योर से विप्योर से विप्योर क्या होता है? विप्योर यहीं बॉर्लेट, इंडिवो, ब्ल्यू, ग्रीम, येलो, ओरेंग औरेंग तो इस तरह से ही seven colors में बनते हैं तो इसको मतलब एक तरह से क्या होता है dispersion of light dispersion of light जो हम prism में भी दे सकते हैं जैसे एक prism हमारा होता है prism पे अगर उसके end पे हम sunlight को मतलब sunlight इसके पढ़ती है एक हम prism लेंगे और prism को हम थोड़े time के लिए sunlight में रख देंगे तो sunlight जो होता है sunlight में जैसे इस case पे पढ़ेगी it will split into seven colors तो एक तरह से दुबारा से हमारा क्या हो जाएगा dispersion of light अगें आपके सबके गुर्ण में cd player है cd player के लिए आप cd use करते हैं cd थो आशकल वैसे बहुत normal है cd को अगर आप थोड़े टैम के लिए धूप में रख दो तो you can see the different patterns of color आप उसमें भी बहुत सारी colorful pattern देख सकते हो इसके लावा जैसे आप soap लिए आपने कपड़े भूई है या वैसे soap bubbles soap bubbles में भी आपको colorful pattern नजर आ जाता है तो यह था हमारा dispersion of light अब है what is inside our eyes यनि की हमारी eyes में क्या होता है आपको हमें eyes जो है बहार से देखने में कैसी नजर आती है it is somewhat spherical ठीक है जो outer coat है it is white और यह white outer coat है it is tough and hard और इसी वज़े से यह क्या करता है it protect the interior part of eye यह interior part of eye के बचाता है ठीक है it is मतब इसका transparent it is transparent front part that is called as corny यह दो को transparent है front part है यह हमारा क्या होता है corny ठीक है it is cold as corny ध्यान से तो यह निख लेना और आप यह सारे निख भी लेना so it is very very important तो हमारा यह होता है corny अब corny क्या होता है corny के पीछे एक dark muscular structure होता है that is called as iris अब iris का क्या काम होता है it control the amount of it control the amount of light that enters that enters into our eyes मतलब जो हमारी eyes में light enter करती है उसको कौन कंट्रोल करता है evs आपने कई बर देखा होगा कि आप बहुत जादा रोशनी है sunlight है sunlight से आप एकदम dark room में गए तो dark room में तो जैसे आप ऐसे कमरे में गए जहां पे अंधिर है तो आपको क्या फिल्क होगा आप एकदम से light है light से आप एकदम अंधिरे में आयो तो कुछ होगा जो आपका iris है वो contract हो जाएगा और contract होने के बाद within half minute हमें सब कुछ normal दिखाई देगा बिल्कुल मतलब कोई दिक्कत नहीं आएगी और आप एक dark room में हो जहां पे बहुत ज़्यादा अंधिर है उससे जानक आप light में गए तो क्यों होगा तो आपका जो iris है वो contract हो जाएगा ताकि ज़्यादा light उसमें एंटर ना करें क्योंकि हम बहुत ज़्यादा तेस light और बहुत कम light दोनों ही चीज़ें हमारी eyes के लिए नुकसान दे हैं तो इस वो जैसे मतब जब हम lights में जाएगे बहुत ज़्यादा light में तो वो contract हो जाएगा ताकि ज़्यादा light हमारी eyes में एंटर ना करें और जब हम light में जाएगे तो थोड़ा सा यह मतब contract हो जाएगा और जब हम dark में जाएगे expand हो जाएगा ताकि ज़्यादा light हमारी eyes में आ सके और हमें think जो है वो visible हो सके clear बच्चों अब इसके बाद next हमारा है in the ears there is small opening यह नजर आ रहे हैं यह हमारी small opening that is called as pupil the small opening is called as pupil pupil ठीक है the size of people is controlled by iris the iris is the part of eye which give us distinctive color when we say that person has green eye actually we are talking about their iris जैसे green आँखे होती है blue आँखे होती है यह किसी की brown कलर की आँखे होती है black कलर की आँखे होती है तो मेलिंग हम किसके बारे में बात करते हैं iris के बारे में ठीक है अब इसके बार behind the people the of the eye is lens which is यह देखो यह हमारा है lens which is thicker यह थोड़ा सा ठीक होती है which is thicker and which is thicker in the center और जो आपके corner है उस पे थोड़ा सा यह thin होगा ठीक है the lens focus light on the back of eye और इसको हम कहते है regular यह हमारा routine है और जो हमारी image है जो भी हम कुछ subject देखते है उसकी image हमारे पे कहा बनती है रेटिना में तो रेटिना contain several nerve cells ठीक है sensations felt by nerve cell are then transmitted to the brain through the optic nerve अब उसमें दो कई के cell होते है एक तो हमारे होते है कौन cell ठीक है एक तो हमारे होते है कौन cell और दूसरा होते है हमारे road cell यह पीटा cell भी आपको पतावने चाहिए कौन cell और दूसरा हमारे क्या होते है road cell अब कौन cell और सीफोर कौन सीफोर कलर्स मतलब यह कलर्स के नहीं होते है मतलब मैं कलर्स को visible बनाते है और जो road cell होते है वो एक तरह से जो road cell होते है they have sensitive to dim light dim light के लिए बहुत जाता है sensitive और जो road cell है they are sensitive to bright light मतलब यह किसके लिए sensitive family bright light they are sensitive to bright light और जो road cell है they are sensitive to dim light ठीक है तो यह भी बिटा आपको का है कौन जो है यह sense करते हैं कलर को at the junction of optic nerve and the retina there are no sensory cells no vision तो उस sports को हम बहुते है blind sport that's what is called as blind sport किके उसके की तरह की कोई भी sensation नहीं होती कोई भी muscles नहीं होते और किसी तरह का कोई भी vision नहीं होता तो उसको हम कहते है blind sport अब जो impression of image 16 seconds तो जो हमारा movies बगारा देखते हैं इसमें भी हम different type की picture देखते हैं तो actually we see a number of separate picture in a proper sequence they are made to across the year usually at the rate of 24 picture per second ठीक है और इसी वज़े से यह 16 seconds से faster होगा इसलिए हम moving picture देख सकते हैं अब nature है nature ने हमारी eyes को क्या provide कि eyelids this is our eyelids तो eyelids जो है it protect from any object जता किसी वज़ेक तो हमारी आंकों में अंडर नहीं करने देती हैं और जब ज़्यादा light की जुरूरत ना हो तो eyelids जो हैं हमारी इस तरह से shut भी हो जाती हैं तो eyes जो है wonderful instrument है ठीक है अब it can see distinct really object nearby अब देखो अगर हम मैं अपनी गुप को इतने पास रखाँ मैं पढ़ने और आप भी करके देखना you are not able to read तो इसके लिए एक proper distance होनी चाहिए जैसे अब मैंने अपनी eyes को यहां रखा फिर थोड़ा size रखा इधर तो थोड़े टाइम बाद I am able to read तो at least 25 cm मता हमारी हुप और नमारी eyes इनके बीच में कम से कम 25 cm की distance होनी चाहिए so that we can read मता इतना हमारी उसमें होना चाहिए ताकि reading कर सके some present अब कुछ present ऐसे होते हैं जो की pass की चीज़े आसा आसानी से देख लेते हैं लेकिन उनको दूर की चीज़ नहीं दिखाई देती mostly बच्चों में यह होता है और कुछ ऐसे होते हैं जिनको pass की चीज़े नहीं दिखाई देती और दूर की चीज़े दिखाई देती है यह after 40 years के बाद की problem है कि हमें दूर की चीज़े तो नजर आ रही है लेकिन pass की चीज़े हमें नजर नहीं आ रही है तो इसलिए हम उसमें फिर क्या करते हैं जो specs लगाते हैं specs में हमारे lenses होते हैं जैसे अगर हमारे pass का हमें ठीक से नजर आता है और दूर का नहीं नजर आता है तो normally हम अगर हमारे pass तो हमें ठीक से नजर आ जाए और दूर का ना नजर आए तो हम concave lens लगाते हैं और हमें अगर दूर का नजर आए और pass का नजर ना आए तो mainly हम अपने specs में convex lens यूज़ करते हैं अगर जिनकी दोनों की नजर कमजोर हो पास की भी और दूर की भी तो जो lens यूज़ करते हैं that is bifocal lens अब कई बार क्या होता old days में जैसे आपने सुना होगा old days people कहते हैं कि हमारी आंकों के सामने जाला बन रहे तो जाला means उनको दुंदला दुंदला नजर आ रहे तो एक तरह से fog हो जाता है उनको हरे तरह एक fog की form में नजर आती है तो it is due to eye lens become cloudy ठीक है और जब इस तरह से आता है तो उसको हम बोलते हैं तो इससे हम बोलते हैं kata brain ठीक है यह हमारा हमारा kata brain तो kata brain ठीक होता हमारा जो lens है eye lens है में ली opaque हो जाता है हाला कि इसको भी हम अगर हमें टैमिली पता लगाए टैमिली के बाद में भी पता लग जाए इसको भी हम क्योर कर सकते है kata brain को हम normal language में ठीक है बच्चों तो यह था हमारा eyes के बारे में अब next time में मैं आपको क्या करवाँगी अभी eyes के बारे में बता दिये care of the eyes इसके बाद brain system यह मैंने आपको next video में करवाना है और इसके बाद eyes of butterfly यह सब आपको करवाना है अभी आपका eyes तक हो गया है और eyes की जो problem होती है जैसे कि कोई problem है वो मैंने आपको करवा दी ठीक है बच्चा ओके take care